पारवती तीन पावर स्टेशन बिहाली में राज भाषा हिंदी के परचार परसार और हिंदी की पुस्तकों के ज़्यादा से ज़्यादा अध्यान को प्रोत साहित करने के उदिशे से हिंदी पुस्तक परदर्शनी का आयोजन किया गया परदर्शनी का उदगाटन पावर स्टेशन के महा परवंदक विक्रम सिंग ने किया परदर्शनी के दुरान पावर स्टेशन के कार्मिकों ने हिंदी की पुस्तकें इशू करवाई और पुस्तक परदर्शनी के लिए आयोजन पर अपनी बहुमुल्य टिपनिया दी परदर्शनी में कार्मिक मास्क पहन कर शामिल हुए और सभी ने सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन किया इस सम्मद में महाप्रवंदक ने भी सभी से स्तरक रहते हुए कोवी-19 से बचने हेतू दिशन निर्देशों के पालन करने की अपील की परदर्शनी का परदर्शन किया गया है यहां कर आप सभी जानते हैं कि अभी हमारा हिंदी परफ़ारा चला हुआ है एक स्तमबसर से लेकर चौना स्तमबर तक उसी के दोरान यह मानुशन साथन के बाग का एक प्रयास है यह परदर्शनी जो लगाई गई है पुस्ट्कों की कि ज्यादा से ज्यादा लोग हिंदी के साथ लुए हिंदी की पुस्ट्कें है अभी दाइन भी परद्चेज की है और प्रानी में हैं जो भो भी रखी हैं जो पुस्ट्काले में उपलब्द है इसका मकसद यह की है कि हमारा पुस्ट्कों के साथ लगा आज के जमाने में हम लोग फोन के ही दिमाने हैं दिव्वे हिमाचल टीवी के लिए भुंतर से हीरालाल ठाकुर के साथ संधीब काचरो की रिपोर्ट सौनी ज्वेलर्स नेर्चोग जिला मंडी सौना और चांदी की खरीदारी के लिए विभिन परकार के निवेश या इन्वेस्मेंट प्लान उपलब्द तो आईए सौनी ज्वेलर्स नेर्चोग जहां पर अलग-अलग तरहा के नविंतम और आकर्शक गहने उपलब्द है सौना चांदी और हिरे ज्वारात में आज ही निवेश करे और अपना भविश्य सुरक्षित करे सौनी ज्वेलर्स नेर्चोग जिला मंडी आज ही संपर करे